क्या ये एसएससी सीजीएल का syllabus और cuet का syllabus सेम नहीं है? इसके अलावा कोई अपडेट नहीं है। उन्होंने कहा ये पढ़ लो, न्यूज़पेपरों से पढ़ो, इधर से पढ़ लो, उधर से, हम तो कुछ भी पूछ लेंगे। मैंने बना दिया आपके लिए प्लेलिस्ट। दोस्तों क्लास ट्वेल्थ के बाद अब आपको कॉलेज में एडमिशन लेने के लिए एक एंट्रेंस एग्जाम को क्लियर करना पड़ता है जिसका नाम है cuet। इस cuet exam में जो english के सवाल आपसे पूछे जाते हैं वो 200 नंबर के होते हैं, यानी 200 नंबर की english आती है। अब इस english का syllabus कितना है, cuet English का syllabus कितना है, लोगों को तो यही नहीं पता। आज मैं आपको एक्चुअल इसका syllabus बताऊंगा, क्या tips and tricks follow करनी है english के अंदर मैक्सिमम मार्क्स लाने के लिए, कैसे कैसे कम समय में ज्यादा आउटपुट निकाल सकते हो, ये भी आज मैं आपको बताने वाला हूं। आपकी आज एक डायरेक्शन मैं डिसाइड करूंगा PREPARATION की कि कैसे आपको prepare करना है। जी हां, खुश हो जाइए, Dear Sir आपके साथ है cuet की इस लड़ाई में। तो शुरू करते हैं ये कमाल की वीडियो जो सिर्फ और सिर्फ आपके लिए है। दोस्तों cuet में ना आपकी 200 नंबर की english है, ये बात तो आप सभी जानते हो। इसमें कितने क्वेश्चन पूछे जाएंगे? 40 क्वेश्चन आपको करने होंगे आउट ऑफ 50। एक क्वेश्चन 5 नंबर का है, इस हिसाब से 200 नंबर बन जाते हैं। लेकिन ट्विस्ट है कहानी में, नेगेटिव मार्किंग है। कितने की? एक नंबर की आपकी नेगेटिव मार्किंग है कि अगर आपका क्वेश्चन गलत निकला तो आपका एक नंबर कट जाएगा। मैंने मोटी मोटी बात आपको बता दी है। अब इसका syllabus क्या है? तो syllabus हमें किसने बताया? NTA ने, जो कि cuet को कंडक्ट कराती है। उसने इसका syllabus क्या बताया सुनोगे? मैं आपको बताता हूं उसने syllabus क्या बताया। दोस्तों उसने syllabus बताया, ये रहा इसका syllabus। भाई syllabus में कहा गया कि अगर आप english की लैंग्वेज का कोई एग्जाम दे रहे हो ना, तो 200 नंबर इस तरह से आपसे सवाल पूछे जाएंगे जिनमें तो तीन तरह के आपके पैसेज होंगे, जैसे क्लास ट्वेल्थ में हम पढ़ते थे, चलो ये तो समझ में आ गया भाई, फैक्चुअल पैसेज होगा, नरेटिव होगा और लिटरेरी पैसेज, पैसेज होगा, ये हो गए। और क्या होगा? रीअरेंजिंग द पार्ट्स होगा, ये क्लास ट्वेल्थ में पढ़ा था? नहीं पढ़ा था। चूजिंग द करेक्ट वर्ड, ये क्या था, ये पढ़ा था? ये भी नहीं पढ़ा था। सिनोनिम्स एंड एंटोनिम्स क्या क्लास ट्वेल्थ इलेवन टेंथ में पढ़ते थे? नहीं पढ़े थे, syllabus में ही नहीं था, ये पढ़ोगे कहां से। वोकैबुलरी पूछी जाएगी, अब तक पूछी जाती थी नहीं, इतनी तो कोई नहीं पूछी जाती थी, बस पैसेज में आ जाता था एक दो सवाल। और क्या वर्बल एबिलिटी, यहां तो सब कुछ शामिल हो गया। इस वर्बल एबिलिटी का मतलब समझते हो आप क्या होता है? वर्बल एबिलिटी का मतलब होता है कि आपको ना रीडिंग भी आनी चाहिए, राइटिंग भी आनी चाहिए, आपको कम्युनिकेशन भी आनी चाहिए, यानी पूरी english ग्रामर आ गई इसके अंदर। क्या कहा सर आपने? हाँ आपने सही सुना, वर्बल एबिलिटी में सारी ग्रामर आ गई, प्रेपोजिशन भी आ गई, कंजंक्शन भी आ गई, आपकी वॉइस भी आ गई, टेंस भी आ गई, सब कुछ आ गया, यानी english की बहुत अच्छी नॉलेज होनी चाहिए थी। अब मैं आप लोगों से पूछना चाहता हूं कि क्लास ट्वेल्थ का syllabus क्या था english का? उसमें क्या होता था? 40 नंबर की तो लिटरेचर आ जाती थी जिसमें पोएम्स होते थे आपके और आपके चैप्टर्स होते थे, राइट? हम्म।
पैसेजेस आ जाते थे 20-22 नंबर के आपके, और जो 15-20 नंबर बचते थे उसमें आपसे लेटर राइटिंग पूछ लेते थे, आपसे एडवर्टाइजमेंट बनवा लेते थे, सिचुएशन वैकेंट वगैरह वाले, आपसे इनविटेशन बनवा लेते थे, पोस्टर मेकिंग हो जाती थी, ये तरह की चीजें होती थी, है ना। लेकिन जैसे ही क्लास ट्वेल्थ के बाद हम cuet का एग्जाम देने जा रहे हैं तो हमसे क्या पूछा जा रहा है, हमसे पूरी ग्रामर पूछ रहे हैं। और मैं आपको सच्चाई बताऊं, असल में आपका syllabus क्या है cuet English का, वो है syllabus ये ये रहा आपका syllabus आपके सामने। आपसे पता है वो लोग क्या-क्या पूछेंगे आपसे, जो एग्जाम में cuet के एग्जाम में पूछ क्वेश्चन पूछे जाएंगे उसमें पैसेज होंगे, मॉडल्स होंगे, डायरेक्ट इनडायरेक्ट होंगे, एरर डिटेक्शन होगा, question tag, articles, preposition, rearrangement the sentences, passive voice, idioms and phrases, one word substitution, poetic device, synonym, sentence, vocabulary, spelling mistake, और ना जाने और भी कुछ भी इसमें आ सकता है, कोई गारंटी नहीं है, क्योंकि वर्बल एबिलिटी का मतलब यही होता है। तो क्या ये, क्या ये गलत नहीं हो रहा, क्या एक तरह का स्कैम नहीं है? बच्चे से ट्वेल्थ तक जो चीजें आपने नहीं पूछी वो अब आप पूछने लग रहे हो, ये क्या तरीका है भाई? क्लास ट्वेल्थ में आप जिन चीजों के लिए prepare कर रहे हो खुद को, cuet में दो महीने बाद आप जब एग्जाम देने जा रहे हो cuet का, वहां पे आपसे कुछ पूछा ही नहीं जा रहा है, कोई चैप्टर भी नहीं आ रहा है। वाह कमाल है भाई, या तो आप वहां ना पूछते या यहां ना पूछते। अब एक और मैं आपके सामने चौंकाने वाला खुलासा कर देता हूं भाई। भाई ये जो cuet English का आपका syllabus है, ध्यान से देखो जरा इसको, ध्यान से आंखें गड़ा के देख लो। देख लिया, पढ़ लिए TOPICS, पढ़ लिए, ठीक है, पढ़ लिया आपने। आपके सामने ना मैं कुछ रखता हूं, आप मुझे बताना, आपने अभी TOPICS पढ़े। ये है एसएससी सीजीएल का syllabus 2024 का english लैंग्वेज का। इसमें देखना कौन से TOPICS पूछे जा रहे हैं, इसमें देखना कौन से TOPICS पूछे जा रहे हैं मेरे बच्चों, जरा देखना, मैं आपके लिए थोड़ा इसको बड़ा कर देता हूं। और हाँ देखना कौन से TOPICS है, idiom and phrases, one word substitution, sentence correction, error spotting, fill in the blank, spelling correction, reading comprehension, synonym sentence, active passive sentence rearrangement, improvement, cloze test. क्या ये एसएससी सीजीएल का syllabus और cuet का syllabus सेम नहीं है? हाँ सेम है। तो क्या हो क्या रहा है हमारे साथ?
भाई यहाँ पे क्या हो रहा है?
देखा जाए जो cuet English का syllabus है जिसको आपको prepare करने के लिए बोला जा रहा है, वहां एक्चुअल में तो आप एसएससी की तैयारी कर रहे हो। अब इसका फायदा भी है और नुकसान भी है। पहले नुकसान बता देता हूं। नुकसान ये कि क्लास ट्वेल्थ का बच्चा जो अभी तक तो चैप्टर्स पढ़ रहा था, अभी तक बिल्कुल डिफरेंट syllabus पढ़ रहा था ताकि english में क्लास ट्वेल्थ में अच्छे नंबर ले आऊं, है ना, वहां वो पढ़ते पढ़ते अचानक से उससे कहा जाएगा कि तेरे पास ना एक डेढ़ महीना है बस। अप्रैल सेकंड को तो आपका लास्ट एग्जाम पूरा हुआ था और मई के लास्ट में आसपास में आपका cuet का एग्जाम हो जाना है, तो आपके पास टाइम ही कितना है, एक डेढ़ महीना मान के चल लेता हूं। एक डेढ़ महीने में उससे उम्मीद की जा रही है कि जो एसएससी सीजीएल का syllabus था ना वो सारा वो कवर कर ले।
मेरे साथ अन्याय हुआ है, मेरे साथ अन्याय हुआ है।
तो ये नुकसान है कि इतनी जल्दी सारी चीजें कहां से होंगी। वोकैब्स एक दिन में याद करने की चीज नहीं है, ठीक है। और ये जो देख रहे हो ना, जो भी TOPICS आप देख रहे हो, ये सारे ऐसे TOPICS हैं जिनका कोई syllabus ना, ये ओपन एंडेड क्वेश्चंस है। ऐसा नहीं होगा कि सिर्फ सिलेक्टिव यहां से आ जाएंगे कि 1000 वोकैब्स आपको cuet के लिए दे दी गई है कि इसमें से आएगा, ऐसा कुछ नहीं है। ऐसा कोई syllabus नहीं दिया, क्योंकि जो NTA ने syllabus दिया ना आपका cuet का, वो यही है बस, इसके अलावा कोई अपडेट नहीं है। उन्होंने कहा ये पढ़ लो, न्यूज़पेपरों से पढ़ो, इधर से पढ़ लो, उधर से, हम तो कुछ भी पूछ लेंगे। अब कुछ लोग कहेंगे कि जो एसएससी का लेवल होगा वो ज्यादा होगा, इसका कम होगा। एक बात बताइए, ये कौन डिसाइड करेगा? जब बच्चा prepare करेगा वो तो सभी prepare करेगा ना। कौन सा वर्ड मुश्किल है, कौन सा आसान, इसका कोई क्राइटेरिया थोड़ी होता है। पढ़ना तो आपको सब कुछ पड़ेगा, रूल्स तो सारे पढ़ने पड़ जाएंगे। तो ये नुकसान है। फायदा क्या है? फायदा सुनो बच्चों, मैं कहता हूं आपको cuet देना चाहिए। cuet English तो एटलीस्ट prepare करो ही करो। क्यों? अगर आपने cuet English prepare किया है ना, इसका मतलब आप कहीं ना कहीं एसएससी की भी तैयारी कर पा रहे हो, आपने इसकी भी PREPARATION कर ली। कल को अगर आपको कुछ भी ऐसा लाइफ में मौका लग रहा है कि आपको एसएससी का एग्जाम देना पड़ रहा है, कोई भी गवर्नमेंट एग्जाम, कंपेटिटिव एग्जाम देना है ना, तो english तो आपका तैयार हो ही जाएगा। तो इसका फायदा ये है। तो दो, जिसे कहते हैं ना, दो धारी तलवार है, नुकसान भी है और फायदा भी है। लेकिन मैं चाहता हूं कि आप cuet दो और कैसे prepare करो इतने कम समय में, वो मैं आज आपको बताने वाला हूं। तो आइए दोस्तों, मैंने आपको syllabus बता दिया, बहुत वास्ट syllabus है, बहुत बड़ा syllabus है। अब इसको कम समय में कैसे हम prepare करें, कैसे इसको ट्रिक्स के साथ prepare करना है, वो सुन लो। मेरे प्यारे दोस्तों, cuet English के लिए सबसे पहला काम तो ये करो कि बेस को मजबूत कर लो भाई। बेस क्या है? सबसे बेस इंपॉर्टेंट चीज जिस पे आपको टाइम लगाना चाहिए, वो मैं आपको बता देता हूं। सबसे पहला काम तो टेंसेस, टेंसेस आने ही चाहिए आपको। यहां मैंने लिखा नहीं था, लेकिन टेंसेस के बिना कहानी नहीं बनेगी आपकी, टेंसेस के बिना कहानी नहीं बनेगी। टेंसेस को पक्का कर लो, रिवाइज करो। सबसे पहला काम टेंसेस को रिवाइज कर लो, पक्का कर लो। आपको समझ में आना चाहिए कि टेंस क्या होते हैं। टेंसेस कर लिए, जो TOPICS बता जा रहा हूं ना, पहले वो prepare करके चलो। जल्दी से सुनो भाई, टेंसेस सबसे पहला आपको करना है। क्या करना है? टेंस करना है सबसे पहला काम। और बड़ा TOPIC है एक्टिव पैसिव वॉइस, कहां लिखा मैंने, ये रहा एक्टिव पैसिव वॉइस, ये जरूर करना है। सबसे पहले टेंस उठाया, फिर वॉइस उठाया। और इंपॉर्टेंट TOPIC कौन सा है आपका, ये रहे आपके मॉडल्स, ये रहा मॉडल। ये तीन TOPIC तो टिप्स पे अभी कर लो, ये तो पता होने ही चाहिए, ये तो आपके ना बिल्कुल टिप्स पे होने चाहिए। इनको एकदम पक्का घोट लो, आराम से लगा लो इसमें तीन चार दिन। करोगे कहां से वो भी बताऊंगा। इतना पक्का कर लिया, इतना पक्का कर लिया, उसके बाद शुरू करना इन प्रेपोजिशंस को, कि इनको प्रेपोजिशन बहुत इंपॉर्टेंट है आपकी, प्रेपोजिशन बहुत इंपॉर्टेंट है। प्रेपोजिशन, आर्टिकल, एक TOPIC मैंने कंजंक्शन का लिखा नहीं है, वो लिख देता हूं कंजंक्शन। फिर आना ये पार्ट्स ऑफ स्पीच की तरफ, किसकी तरफ? पार्ट्स ऑफ स्पीच की तरफ। प्रेपोजिशन कर लेना, आर्टिकल्स करना, कंजंक्शन कर लेना, और नाउन प्रोनाउन थोड़ा थोड़ा उनका भी आइडिया लेके चलना। इससे ना आपकी बेस बन जाएगी। इतना कर लोगे ना बेस बन जाएगी। सर करें कहां से?
मैंने पहले से वीडियोस बना रखे हैं। एक तरीका तो ये कहता है कि मैं क्या करूं, अभी मुश्किल से आपके पास एक डेढ़ महीना बचता है, है ना, या पंद्रह दिन बच रहे हैं आपके पास, तो उसमें मैं क्या करूं, मैं एक सीरीज स्टार्ट कर दूं, मैं क्रैश कोर्स बना दूं, आपको बेचने लगूं पैसों में दो सौ, तीन सौ, पांच सौ रुपए में। एक तो तरीका यह है। और उसमें मैं क्या कर रहा हूं, बस syllabus निपटाने में लगा रहूंगा आठ आठ घंटे, आपके कुछ समझ में आ नहीं रहा होगा, आप बस लगे रहोगे, लाइव क्लासेस चल रही होंगी। एक तो ये तरीका है। दूसरा तरीका क्या है, दूसरा तरीका क्या है कि जो चीजें मैं पहले पढ़ा चुका हूं, जो चीजें मैंने पहले करवा दी हैं, जिन्हें आप ऐसे चुटकियों में फ्री में एक्सेस कर सकते हो, वहां उन्हें 1.5x की स्पीड पे भी चला सकते हो, स्मार्ट बच्चे आप वहां से पढ़ के एक आइडिया ले लो ना, वो चीजें बदल थोड़ी जाएंगी। टेंस मैंने आज भी जो पढ़ाए थे वो वही रहेंगे, जो आज से दो साल पहले पढ़ाए थे वो भी वही रहेंगे, कुछ बदल थोड़ी जाएगा। तो इन TOPICS पे ना मैंने वीडियोस पहले से बना रखी हैं, यूट्यूब पे सर्च करोगे ना बाय Dear Sir topic का नाम लिख के आ जाएगा, आ जाएगा। इतना कर लोगे ठीक है, ये काम कर लिया, बेस तैयार हो गई। हाँ मैं TOPICS कराऊंगा, मैं आपको वीडियोस दूंगा, लेकिन किन TOPICS की, किन चीजों की, जिनकी मैंने अभी तक वीडियोस नहीं बनाई है cuet के लिए, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जो आपको रिक्वायर्ड है, वो मैं सारी चीजें बना के देने वाला हूं, ठीक है। रिपीट नहीं करना चाहता मैं, गलत तो नहीं कर रहा ना दोस्तों, सही कर रहा हूं, ठीक है। इस दौरान कोई डाउट आए ना इंस्टाग्राम पे पूछ सकते हो, लेकिन घबराना नहीं मेरे बच्चों, मैं आपकी तैयारी करा रहा हूं बड़े स्मार्ट वे में, कम समय में। अब क्या, अब बचता है हमारा, अब बचता है जैसे डायरेक्ट इंडायरेक्ट भी मैंने करवा रखा है, पूरा आराम से देख लेना, इससे भी क्वेश्चन आ जाता है। अच्छा, cuet English के अंदर कोई भी टॉपिक ऐसा नहीं है कि जिससे सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछे जाएं, ऐसा कुछ नहीं है। हाँ, पैसेजेस से ज्यादा नंबर के सवाल आते हैं, ये मैं मानता हूं, लेकिन पैसेज कोई कैटेगरी नहीं है, कोई ग्रामर का टाइप नहीं है पैसेज, है ना, ये तो कोई सा भी आ सकता है, इसको कैसे सॉल्व करना बस तरीका पता होना चाहिए, ठीक है जी। आ जाओ आ जाओ। अब बचते हैं आपके सिनोनिम्स, एंटोनिम्स, वोकैबुलरी सबसे इंपॉर्टेंट है बच्चों, क्योंकि असल में वोकैब से ही ज्यादा क्वेश्चन आ रहे होते हैं। कैसे ज्यादा क्वेश्चन, मैं किस वे में कह रहा हूं ज्यादा क्वेश्चन आ रहे होते हैं कि मान लो स्पेलिंग मिस्टेक आ गई या कौन सा वर्ड यहां रखोगे, तो इनडायरेक्टली भी वोकैबुलरी के आसपास घूम रही होती हैं चीजें, तो ये सबसे इंपॉर्टेंट हो जाता है आपसे, क्योंकि वोकैब्स, इडियम, फ्रेजेस या फ्रेजल वर्ब्स, ये जो चीजें होती है ना, ये जो चीजें होती हैं, इनकी कोई ना आ, कोई नंबर इनका डिसाइडेड नहीं कि इतने ही हो सकते हैं, कहीं से भी पूछा जा सकता है। तो इन्हें मैक्सिमम हमें करना ही करना है जितना भी हम कर सके। तो अब मैंने आपके लिए क्या किया हुआ है, और मैंने क्या किया हुआ है, मैंने बना दिया आपके लिए प्लेलिस्ट। तो दोस्तों मैंने ना आपके लिए हमारे चैनल पे प्लेलिस्ट बना रखी है cuet के नाम से, ये रही ना cuet preparation 2024-25, ये आपको मिल जाएगी। और वहां पे मैंने इन सभी वीडियोस को एक जगह लगा दिया है ताकि आपको कुछ ढूंढना ना पड़े। तो यहां क्या करना है आपको, जो TOPICS मैंने बताया तो उनकी वीडियो देख लेना, वो कहीं से भी पढ़ लेना। मैं ये नहीं कह रहा कि सिर्फ मुझसे ही पढ़ो, लेकिन ये मैं आपको प्लान बता रहा हूं कम समय में स्मार्टली कैसे आप कवर कर सकते हो सारा syllabus, ठीक है। तो जो जो TOPICS मैंने बताया, जैसे टेंसेस बताया, वॉइस बताया, प्रेपोजिशंस बताए, मॉडल्स बताए, इनको करने के बाद आपको वोकैब्स पे धावा बोलना है, आपको सिनोनिम्स एंटोनिम्स पे धागा बोलना है, रीअरेंजमेंट कैसे करना है उन पे धावा बोलना है आपको। वो धावा कैसे बोलोगे, ये रहे, ये रहे आपके लिए ना काफी वोकैब के भी वीडियो बना रखे जो सिर्फ और सिर्फ एक्सक्लूसिवली इंपॉर्टेंट वोकैब्स जो किसके लिए है, cuet के लिए। ये रहे आपके सामने, यहाँ पे कम से 500 वोकैब्स मैंने खुद करवा रखे हैं आपके लिए। comprehension passage कैसे सॉल्व करना है cuet का, वो मैंने आपको बता रखा है। और भी जो नए वीडियोस अब मैं आपको देता, देता ही रहूंगा।
मैं नए नए TOPICS पे, खासतौर से वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन पे, इडियम्स एंड फ्रेजेस पे, इन पे भी मैं TOPICS लाके आपकी PREPARATION कंप्लीट करा दूंगा बहुत कम समय में। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज, इनकी प्रैक्टिस कैसे करोगे? सिर्फ सारा हजम कर लोगे? प्रैक्टिस का भी एक तरीका है मेरे पास। क्या तरीका है प्रैक्टिस का? मैंने आपके लिए एक OMR बुक बनाई है। OMR बुक क्या है? ये रही वो बुक। इस बुक में क्या है? इसमें ना आपके प्रैक्टिस सेट है, Mock Test है। किस तरह के प्रैक्टिस सेट है? जैसा आपका एग्जाम आएगा ना CUET English का रियल एग्जाम, बिल्कुल वही वाली फीलिंग आपको इसमें मिलेगी। उसी तरह की आपको एक OMR sheet मिली होगी जिसे आपको फिल करना होगा, सही आंसर लिखने होंगे। क्वेश्चन किस तरह के होंगे, आपके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन भी इसमें होंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी इसके अंदर होंगे। तो जितना भी आप यहाँ पढ़ते रहोगे ना, उसकी प्रैक्टिस भी यहाँ से आप आराम से कर सकते हो, कोई टेंशन ही नहीं। आपको पता चलता रहेगा कि मैं कितने पानी में हूं। अच्छा, क्या इसके अंदर आंसर्स भी होंगे? हाँ जी, इसके अंदर आपको आंसर भी दिए गए होंगे, लास्ट में आंसर की भी होगी, लेकिन उसे देखना मत करने से पहले, पहले अपनी प्रैक्टिस देखना कि कितनी हुई। टाइम लिमिट रखना, जितना आपको दिया गया अवेलेबल उसने टाइम लिमिट में इसको पूरा करने की कोशिश करना। 50 क्वेश्चन, बिल्कुल same to same exam pattern है, 50 क्वेश्चन दिए गए होंगे, 40 करने होंगे। और इस तरह के 10 सेट हैं आपके पास, 10 सेट हैं। इसे ऑर्डर करना चाहते हो अभी के अभी कर लेना, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहा हूं, जाके कर लेना, बहुत अच्छी प्रैक्टिस हो जाएगी। तो दोस्तों हम दोनों मिलके अपने एफर्ट्स लगाएंगे और CUET में मैक्सिमम मार्क्स स्कोर करके आएंगे। करके आओगे ना तो अभी ये सारी चीजें कर लो अगले 5-7 रोज में। इतने मैं आपके लिए कुछ और चीजों में लगा हुआ हूं, जुगाड़ करने में लगा हुआ हूं कि कैसे मैं आपकी अच्छी सी प्रैक्टिस करा दूं। तो कुछ और सरप्राइजेस भी आपको मिलते रहेंगे और वीडियोस भी मिलेंगी CUET की जो TOPICS हैं उनको कवर करते हुए। बस प्रैक्टिस आपको करनी है। मैंने जो Mock Test बताया उससे कर लो, वो तो बेस्ट है। कुछ और आपके पास हो उससे कर लो, लेकिन प्रैक्टिस करते रहना। प्रैक्टिस करने से पता क्या फायदा होता है कि आपने कोई प्रैक्टिस क्वेश्चन करा, कोई भी Mock Test आपने लगाया, उसके अंदर जो आपने क्वेश्चन सही करे वो भी आपको याद रह गए, अगर आपके गलत हो गए ना वो भी आपको याद रहते हैं। इसलिए स्मार्टली स्टडी करनी है। ये सारे TOPICS पढ़ने ही पढ़ने में टाइम नहीं वेस्ट करना है, खुद करके भी देखना है। Mock Test है, मुश्किल से 15-20 मिनट लगते हैं, 25 मिनट लगेंगे, जल्दी से कर करके देखते रहना, बहुत जल्दी से स्पीड निकालना, टाइम मैनेजमेंट करना है। ठीक है दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि आपकी बहुत अच्छी PREPARATION मेरे साथ चलेगी। ये वीडियो पहुंचा दो सब तक, पसंद आई हो तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके रख लो, CUET की सारी अपडेट यहीं से मिलेगी आपको और मेरे साथ PREPARATION आपकी चलती रहेगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट TOPIC के साथ, तब तक के लिए बने रहे Dear Sir के साथ।